नमस्कार, आप देख रहे हैं NewzWorld India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन सामने आने के बाद यूके से 227 लोग उत्तराखंड पहुंचे हैं, जिनमें से 202 लोगों को ट्रेस कर लिया गया है। ये जानकारी एसपी सिटी श्वेता चौबे ने दी है। उन्होंने बताया कि यूके से पहुंचे 25 लोगों को अभी तक ट्रेस नहीं किया जा सका है। फिलहाल पुलिस टीम उन लोगों पर ट्रेस करने के लिए निगरानी बनाई हुई है। जल्द से जल्द उनको ट्रेस कर लिया जाएगा। और वहीं देहरादून में मौसम विभाग ने प्रदेश के कई इलाकों में शीतलहर की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार पहाड़ी क्षेत्रों में पाला और मैदानी क्षेत्रों में कोहरा बढ़ सकता है। मौसम केंद्र की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार गढ़वाल और कुमाऊं मंडल में कई स्थानों पर शीतलहर चल सकती है। अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ठंड ज्यादा रहने का अनुमान है। वहीं निचले इलाके में धूप खिलने से लोगों को ठंड से कुछ राहत तो मिली है। हरिद्वार और ऊधम सिंह नगर समेत राज्य के अन्य मैदानी क्षेत्रों में कोहरा बढ़ने का अनुमान है। देहरादून में रात्रि चेकिंग में लापरवाही बरतने के आरोप में एसएसपी ने एक चौकी प्रभारी समेत चार पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर कर दिया है। वहीं पीएससी के दो कांस्टेबलों के खिलाफ भी कार्रवाई के आदेश दिए हैं। एसएसपी ने देर रात औचक निरीक्षण पर निकले थे। निरीक्षण के दौरान एसएसपी डॉक्टर योगेंद्र सिंह रावत थाना पटेल नगर का निरीक्षण कर रहे थे। इस दौरान बाजार क्षेत्र और बालावाला में पैकेट ड्यूटी पर मौजूद पीएससी कर्मियों की लापरवाही सामने आई थी, जिसके बाद ये एक्शन उन्होंने लिया। लक्सर में तीन बच्चों की मां अपने प्रेमी के साथ लापता हो गई है। शाम को पति रुड़की से मजदूरी कर वापस लौटा तो तीनों बच्चों को रोता देखा। खोजबीन के बावजूद पत्नी का पता नहीं चलने पर उसने पुलिस को तहरीर दी है। पुलिस गुमशुदगी दर्ज कर महिला की तलाश कर रही है। इसके बाद युवक कोतवाली पहुंचा और पुलिस को तहरीर दी। तहरीर में उसने आरोप लगाया कि पिछले कुछ दिनों से उसकी पत्नी लक्सर हरिद्वार रूट पर टेम्पो चलाने वाले एक युवक के संपर्क में थी। उसके साथ बातें करने को लेकर उसने कई बार पत्नी को नसीहत भी दी थी। वहीं उसकी पत्नी को बहला फुसलाकर ले गया होगा। कोतवाल हेमंत सिंह नेगी ने बताया कि महिला की गुमशुदगी दर्ज कर ली गई है। उसकी तलाश में एक टीम को भी लगाया गया। नए साल के जश्न के दौरान शराब पीकर हुड़दंग मचाने वालों के खिलाफ सख्ती बरती जाएगी। जी हां, खासतौर पर तेज रफ्तार वाहन चलाने वालों पर शिकंजा कसा जाएगा। इसके लिए मसूरी और नैनीताल में सीपीयू की अतिरिक्त टीमों को तैनात कर दिया जाएगा। इसके साथ ही हरिद्वार, ऋषिकेश और नैनीताल के अधिकारियों के साथ भी फोन पर बात की। केवल खुराना ने कहा कि नववर्ष का जश्न मनाने को देहरादून और मसूरी आने वाले पर्यटकों का स्वागत है। यहां आने पर पर्यटकों को किसी भी प्रकार की असुविधा का सामना ना करना पड़े, इसके लिए ड्यूटी लगाई जा रही है। और वहीं Rajaji Park में पिछले कई महीनों से लापता बाघिन को जिंदा या मुर्दा खोजने वाले को पच्चीस हजार का इनाम देने की घोषणा के मामले में चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन ने जांच बिठा दी है। उन्होंने इस वाइल्ड लाइफ नियमों का उल्लंघन बताकर पार्क निर्देशक से रिपोर्ट भी मांगी है। Rajaji Park के मोतीचूर एरिया में पिछले कई महीनों से एक बाघिन नहीं दिख रही थी, जिसके बाद विभाग लगातार उसकी तलाश भी कर रहा है। विभाग की ओर से कहा गया है कि उसके पैरों के निशान कंसरों के पास देखे गए हैं, लेकिन अब पार्क के डिप्टी डायरेक्टर पुनीत तोमर ने इस पर सवाल उठा दिए हैं। फिलहाल उत्तराखंड स्पेशल में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorld India के साथ। नमस्कार।